नमस्कार साथियों, मैं सुधीर DISHUJA आप सभी प्यारे साथियों का अपने YouTube channel DISHUJA study point पर स्वागत करता हूं। आज से हम सभी नए छात्रों के लिए लूसेंट सामान्य ज्ञान शुरू करने जा रहे हैं, जो हर प्रतियोगी छात्रों की पहली पसंद होती है। यकीन मानिए, यदि आप लूसेंट को पूरा कवर कर ले रहे हैं तो किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की आप लगभग 40 से 50% जो प्रश्न बनता है यहीं से आपको देखने को मिल जाएगा। तो लूसेंट के अंतर्गत सबसे पहले इतिहास को पढ़ाया जाएगा, साथ ही साथ घटना चक्र का जो ऑब्जेक्टिव जो क्वेश्चन होता है उसे भी कराया जाएगा। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि आने वाले जो भी वीडियो का नोटिफिकेशन होगा वो आप तक पहुंच सके। तो आइए बिना समय गंवाए हम लोग आज की पहली क्लास यानी कि पहला टॉपिक प्राचीन भारतीय इतिहास के स्रोत से शुरू करते हैं। इतिहास, भारत का इतिहास। तो उत्तर में हिमालय से लेकर के दक्षिण में समुद्र तक फैला यह उपमहाद्वीप भारतवर्ष के नाम से ज्ञात है। किस नाम से? तो भारतवर्ष के नाम से ज्ञात है। उपमहाद्वीप यानी कि महाद्वीप का एक ख-, ये उपखंड है जिसका एक विशिष्ट राजनीतिक, भौगोलिक और सांस्कृतिक पहचान है, जिसे महाकाव्य तथा पुराणों में भारतवर्ष अर्थात भरतों का देश तथा यहाँ के निवासियों को भारतीय अर्थात भरत की संतान कहा गया। किसमें? तो ये पुराणों में कहा गया। भारत एक प्राचीन कबीले का नाम था। भरत क्या था? तो एक प्राचीन जो है कबीले का नाम था। प्राचीन भारतीय अपने देश को जम्मू द्वीप अर्थात जामुन वृक्ष का द्वीप कहते थे। प्राचीन ईरानी इसे सिंधु नदी के नाम से जोड़ते थे। ईरानी किसे नाम से जोड़, जोड़ते थे? तो सिंधु नाम से जोड़ते थे, जिसे वे सिंधु न कह करके क्या कहते थे? तो हिंदू कहते थे। यही नाम फिर पूरे पश्चिम में फैल गया। क्या हुआ ना कि बाद में ये जो नाम है पूरे पश्चिम में फैल गया और पूरे देश को इसी एक नदी के नाम से जाना जाने लगा। यूनानी इसे इंडे और अरब इसे हिंद कहते थे। मध्यकाल में इस देश को हिंदुस्तान कहा जाने लगा। ठीक है, तो अभी तक क्या देखे हैं कि ईरानी इसे क्या कहते थे? तो सिंधु कहते थे। जो नदी था इसके नाम पर इसे सिंधु यानी कि हिंदू, और यूनानी इसे इंडे कहते थे और अरब के लोग इसे हिंद कहते थे। यूनानी भाषा के इंडे के आधार पर अंग्रेज इसे क्या कहने लगे? तो इंडिया कहने लगे। विंध्य की पर्वत श्रृंखला, विंध्य की जो पर्वत श्रृंखला है ये कहाँ है? तो मध्य प्रदेश में पड़ता है।
देश के उत्तर और दक्षिण दो भागों में बांटती है। इसे क्या करता है कि उत्तर और दक्षिण दो भागों में बांटती है। उत्तर में इंडो यूरोपीय परिवार की भाषाएं बोलने वाले और द्रविड़ दक्षिण में जो द्रविड़ परिवार की भाषाएं बोलने वालों का बहुमत है। उत्तर में क्या है कि यूरोपीय परिवार की भाषाएं बोलने वाले और दक्षिण में जो है ये द्रविड़ भाषा यहाँ बहुमत है। भारत की जनसंख्या का निर्माण जिन प्रमुख नस्लों के मिश्रण से हुआ है वे इस प्रकार है: प्रोटो ऑस्ट्रेलियाइड, पैलियो मेडिटेरेनियन, काकेसाइड, निग्रोइड और मंगोलॉइड। तो ये इंपॉर्टेंट है। भारतीय इतिहास के अध्ययन की सुविधा के लिए तीन भागों में बांटा गया है। भारतीय जो इतिहास है इसे अध्ययन के लिए कितने भागों में बांटा गया है? तो तीन भागों में बांटा गया है: प्राचीन इतिहास, मध्यकालीन और आधुनिक, यानी कि प्राचीन भारत, मध्यकालीन भारत और आधुनिक भारत। सबसे पहले इतिहास को तीन भागों में बांटने का श्रेय जर्मन इतिहासकार क्रिस्टोफ सेलिरियस को जाता है। किसे जाता है? तो क्रिस्टोफ सेलियरस को जाता है। ये इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है, इसलिए इसको ध्यान में रखिएगा। प्राचीन भारत, प्राचीन भारतीय इतिहास के स्रोत, यहाँ से टॉपिक शुरू हो जाता है। प्राचीन भारतीय इतिहास के स्रोत, प्राचीन भारतीय इतिहास के विषय में जानकारी मुख्यतः चार स्रोतों से प्राप्त होती है। तो कितने स्रोतों से प्राप्त होती है? तो चार स्रोतों से प्राप्त होती है। क्या? तो धर्म ग्रंथ, ऐतिहासिक ग्रंथ, विदेशियों का विवरण, पुरातत्व संबंधी साक्ष्य। यानी कि धर्म ग्रंथ में आ जाता है ऋग्वेद हो गया, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद। और पुराण में देखा जाए ऐतिहासिक ग्रंथ में हो गया पुराण हो गया, बौद्ध, जैन धर्म, ये सब आ जाता है। और लेखक में देखा जाए तो यूनानी, रोमन, चीनी, अरबी, ये सब जो आए। और पुरातत्व में जैसे कि हाथी गुफा, अभिलेख, ये सब है। तो ये सब में हमें किसका जानकारी मिलता है? तो भारत के बारे में। भारत का सर्वप्राचीन जो धर्म ग्रंथ है ये कौन सा है? वेद है, जिसके संकलनकर्ता महर्षि कृष्ण द्वैपायन वेद व्यास को माना जाता है। मोस्ट इंपोर्टेंट नाम, इसे याद रखिएगा। भारत का सर्वप्राचीन ग्रंथ अगर पूछा जाए तो ये वेद है, जिसका संकलनकर्ता कौन है? तो महर्षि कृष्ण द्वैपायन वेद व्यास को माना जाता है। वेद जो है वसुधैव कुटुंबकम का उपदेश देता है, यानी कि सारी दुनिया एक परिवार है या धरती एक परिवार है जो कहिए। तो यह किसमें देखने को मिलता है? तो वेद में। वेद वसुधैव कुटुंबकम का उपदेश देता है। भारतीय परंपरा वेदों को नित्य और तथा अपौरुषेय मानती है, यानी कि वेदों को न, न तो किसी ने रचा है, किसी ने नहीं रचा है, यानी कि न तो मनुष्य ने और न ही किसने, तो दैवी शक्ति के द्वारा, यानी कि अपौरुषेय मानती है। वेद चार है, कितना है? तो ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। कभी-कभी वेदों की संख्या भी पूछ दिया जाता है। वेदों की संख्या कितनी है? तो चार है। इन चार वेदों को क्या कहा जाता है? तो संहिता कहा जाता है। यानी कि संहिता किसे है? तो वेदों को ही संहिता कहा जाता है, इन चारों वेदों को।
तो इसमें जो सर्वप्रथम है वो कौन सा है? तो ऋग्वेद है। तो ऋचाओं के क्रमबद्ध ज्ञान के संग्रह को ऋग्वेद कहा जाता है। यानी कि जो ऋचाएं हैं इसके क्रमबद्ध जो संग्रह है उसे क्या कहा जाता है? तो ऋग्वेद कहा जाता है। इसमें दस मंडल, यहाँ से इंपॉर्टेंट है क्योंकि हर एग्जाम में ऋग्वेद से एक दो क्वेश्चन देखने को मिल जाता है। तो इसमें दस मंडल, दस सौ अट्ठाईस सूक्त है, जिसमें वातखिल्य पाठ के ग्यारह सूक्तों सहित इसमें दस सौ अट्ठाईस यानी कि इसमें जो वातखिल्य जो पाठ है इसका ग्यारह सूक्त इसको मिला करके दस सौ अट्ठाईस है। और दस हजार चार सौ बासठ जो है ये क्या है? तो ऋचाएं हैं। इस प्रकार कैसे ऋचाएं यानी कि मंत्र, जैसे कि कैसे होता है गायत्री मंत्र हो गया ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यम, तो इसी प्रकार इसमें कितना है? तो टोटल जो है दस हजार चार सौ बासठ ऋचाएं हैं। इस वेद के ऋचाओं के पढ़ने वाले ऋषि को होतृ कहते हैं। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। ऋग्वेद को पढ़ने वाले ऋषि को क्या कहा जाता है? तो होतृ कहा जाता है। इस वेद से आर्य के राजनीतिक प्रणाली, किससे? तो ऋग्वेद से आर्य के राजनीतिक प्रणाली, इतिहास और ईश्वर की महिमा के बारे में जानकारी मिलती है। किससे मिलता है? तो ऋग्वेद से मिलता है। विश्वामित्र द्वारा रचित ऋग्वेद के तीसरे मंडल में सूर्य देवता सावित्री को समर्पित प्रसिद्ध जो गायत्री मंत्र है, गायत्री मंत्र किसमें? तो तीसरे मंडल में, किसमें? तो ऋग्वेद के ऋग्वेद के तीसरे मंडल में इसका उल्लेख मिलता है। इसके नौवें मंडल में सोम देवता का उल्लेख है, यानी कि सोम रस का जो उल्लेख होता है, यानी कि एक पेय पदार्थ है, उसका जो देवता है तो सोम देवता का जो उल्लेख है इसके नौवें मंडल में मिलता है। ये सब जो है इस पर स्टार लगा लीजिएगा, ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से पूछा जाता है। इसके आठवें मंडल की हस्तलिखित ऋचाओं को खील कहा जाता है। इसका जो आठवां जो मंडल है इसके हस्तलिखित ऋचाओं को क्या कहा जाता है? तो खील कहा जाता है। चतुष्य वर्ण समाज की कल्पना का आदि स्रोत ऋग्वेद के दसवें मंडल में वर्णित पुरुष सूक्त है, जिसके अनुसार चार वर्ण ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, इसमें ऋग्वेद के दसवें मंडल में इसका उल्लेख मिलता है। आदि पुरुष ब्रह्मा के क्रमशः मुख, भुजाओं, जंघाओं और चरणों से उत्पन्न हुए हैं। तो यहाँ से ये इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, लेकिन ये दसवें जो मंडल है इसमें पुरुष सूक्त मतलब कि जो चार है ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, इसका जो वर्णन मिलता है ऋग्वेद के दसवें मंडल में मिलता है। तो यहाँ से ये इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। धर्म सूत्र चार प्रमुख जातियों की स्थितियों, व्यवसायों, दायित्वों, कर्तव्यों तथा विशेषाधिकार में क्या करता है? तो स्पष्ट विभेद करता है। कौन सा? तो धर्म सूत्र। ऋग्वेद के कई परिच्छेदों में प्रयुक्त अगण्य शब्द का संबंध किससे है? तो गाय से है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, इसे याद रखिएगा क्योंकि पूछा गया क्वेश्चन है ये। ईसा पूर्व और ईस्वी, तो ये सब तो आप लोग पढ़े ही होइएगा, जब आठवीं या नौवीं क्लास में जब पढ़े होंगे तो इस, इसके बारे में बताया गया होगा। यानी कि एक होता है बीसी और एक होता है एडी होता है।
तो वर्तमान में प्रचलित जो ग्रेगोरियन कैलेंडर है, यानी कि ईसाई कैलेंडर या जूलियन कैलेंडर जो कहिए, ईसाई धर्मगुरु ईसा मसीह के जन्म वर्ष में, यानी कि जो कल्पित है इस पर आधारित है। ईसा मसीह के जन्म के समय के जो समय को ईसा पूर्व यानी कि बीसी समय से जो पहले हो गया उसे बीसी कहा गया, ठीक है, यानी इनकी before the birth of Jesus Christ कहा जाता है। ईसा पूर्व में वर्षों की गिनती जो होता है ये उल्टी दिशा में होती है। जैसे महात्मा बुद्ध का जो जन्म हो गया, मान लिया जाए कि यहाँ से है, तो इसको अगर जीरो रखा जाए यहाँ से, तो मान लिया जाए कि यहाँ किसका, तो ईसा मसीह का जन्म अगर यहाँ से अगर शुरू कर रहे हैं तो इससे जो पहले हो गया, यानी कि महात्मा बुद्ध का जन्म कब हुआ था, तो पाँच सौ तिरसठ बीसी में हुआ था। यानी कि यह काफी इधर से जब आएंगे तो ये निगेटिव में जाएगा। और इनका अगर चार सौ तिरासी में क्या हो गया, तो इनका महापरिनिर्वाण हो गया था, चार सौ तिरासी बीसी में हो गया था। यानी कि जितना पीछे जाएंगे यहाँ से और पीछे हो जाएगा, तो ये जो होगा ये काफी पहले का दर्शाएगा, तो ये बीसी हो जाएगा। और इधर जब आएंगे आगे तो एक दो तीन चार जो होता है ये एडी में चला जाता है। तो ईसा पूर्व की में वर्षों की गिनती जो होता है ये उल्टी दिशा में होती है। जैसे महात्मा बुद्ध का जन्म जो हुआ था पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में और मृत्यु जो हुआ था चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुआ। यानी ईसा मसीह के जन्म के पाँच सौ तिरसठ वर्ष पूर्व महात्मा गांधी का, महात्मा बुद्ध का जन्म और चार सौ तिरासी वर्ष पूर्व क्या क्या हो गया, तो मृत्यु हुआ। ईसा मसीह की जन्म तिथि से आरंभ सन ईस्वी सन कहलाता है। इसे संक्षेप में एडी लिखा जाता है, यानी कि एनो डोमिनी जो इसका अर्थ होता है, ये इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा, एक दो बार क्वेश्चन में पूछा जा चुका है, ठीक है। In the year of Lord Jesus Christ. Vincent Smith आया, आर्थर स्मिथ ने प्राचीन भारत का पहला सुव्यवस्थित इतिहास अर्ली हिस्ट्री ऑफ इंडिया उन्नीस सौ चार में तैयार किया था। किसके द्वारा? तब विसेंट आर्थर स्मिथ ने कब, तो उन्नीस सौ चार में। क्या नाम? तो अर्ली हिस्ट्री ऑफ इंडिया तैयार किया था। इस पुस्तक के एक तिहाई भाग में केवल सिकंदर के आक्रमण का वर्णित है। किसका आक्रमण इसमें वर्णित है? तो सिकंदर का। इसमें भारत को स्वेच्छाचारी शासन वाला देश कहा गया है, जिसे ब्रिटिश शासन की स्थापना से पहले कभी राजनीतिक एकता का अनुभव नहीं हुआ था। यानी कि जब यहाँ ब्रिटिश आए तो उसके बाद में यहाँ के लोगों में क्या हुआ, तो राजनीतिक एक-, एकता आया कि कैसे हम लोग मिल करके अंग्रेजों को बाहर भगा सकते हैं, यहाँ से हटा सकते हैं। उससे पहले क्या था कि स्वेच्छाचारी यानी कि अपना अपना जो था ये अलग-अलग सब अपना अपना शासन कर रहे थे। उन्होंने लिखा है, वस्तुतः भारतीय इतिहासकारों का सरोकार शासन के एकमात्र स्वरूप क्या था, तो तानाशाही से ही है। ऐसा किसने लिखा है? तो ऑथर स्मिथ ने लिखा है। अर्ली हिस्ट्री ऑफ इंडिया उन्नीस सौ चार में तैयार किया गया, ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। वामनावतार के तीन पगों का जो व्याख्यान है ये प्राचीनतम स्रोत किसमें है? तो ऋग्वेद है। ऋग्वेद में इंद्र के लिए अढ़ाई सौ तथा अग्नि के लिए दो सौ ऋचाओं की रचना की गई है। ऋग्वेद में इंद्र के लिए कितना अढ़ाई सौ तथा अग्नि के लिए कितना ऋचाओं का, तो दो सौ ऋचाओं की क्या किया गया है, तो रचना किया गया है, ठीक है।
तो अभी तक थोड़ा जो पढ़े हुए हैं उसमें एक दो चीज रिकॉल कीजिए। जैसे कि अगर पूछा जाए भारतवर्ष का उल्लेख कहाँ मिलता है, भारतवर्ष का उल्लेख कहाँ मिलता है बताइए, तो ये मिलता है कहाँ, तो पुराण में मिलता है, ठीक है। किसमें मिलता है, पुराण में मिलता है। अगर पूछा जाए सिंधु किसके द्वारा कहा गया, तो ईरानी के द्वारा, ठीक है। और इंडिया किसके द्वारा कहा गया, तो यूनानी के द्वारा कहा गया। और अरब के द्वारा क्या कहा गया, तो हिंद कहा गया। और अंग्रेज ने बाद में इसे क्या कहा, तो इंडिया जो था इसी के आधार पर अंग्रेज ने इसे क्या कहा, तो इंडिया कहा। आगे देखिए, प्राचीन इतिहास के साधन में के रूप में वैदिक साहित्य में ऋग्वेद के बाद किसका स्थान आता है, तो शतपथ ब्राह्मण का स्थान आता है। इतिहास के साधन के रूप में वैदिक साहित्य में, वैदिक साहित्य में कहा जा रहा है कि ऋग्वेद के बाद शतपथ ब्राह्मण का स्थान आता है। ऋग्वेद के बाद जो स्थान है ये यजुर्वेद। सस्वर पाठ के लिए मंत्रों तथा बलि के समय अनुपालन के लिए नियमों का संकलन क्या कहलाता है, तो यजुर्वेद कहलाता है। इसके पाठकर्ता को अधर्वयु कहा जाता है। इसके पाठकर्ता को क्या कहा जाता है, तो अधर्वयु कहा जाता है। ऋग्वेद को क्या देखे थे, तो ऋग्वेद को क्या देखे थे, तो होतरू देखे थे। बहुत अच्छा। यजुर्वेद तो इसका जो होता है अधर्वयु कहलाता है। यह इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। यजुर्वेद में यज्ञों के नियमों और विधि विधानों का संकलन मिल-, मिलता है। यज्ञों के नियम और विधि विधानों का संकलन किसमें मिलता है, तो यजुर्वेद में मिलता है। इसमें बलिदान विधि का भी वर्णन है। यह एक ऐसा वेद है जो गद्य और पद दोनों में है। तो इंपॉर्टेंट है, यहाँ से पूछा जाता है कि कौन सा वेद है जो गद्य और पद दोनों में लिखा गया है, तो यजुर्वेद होता है। उसके बाद में होता है सामवेद। साम का जो शाब्दिक अर्थ होता है किससे होता है, तो गान से होता है। इस वेद में मुख्यतः यज्ञों के अवसर पर गाए जाने वाले ऋचाओं, किसका, तो ऋचाओं यानी कि मंत्रों का संकलन है। इसके पाठकर्ता को उदातृ कहते हैं। इसको क्या कहते हैं, तो उदातृ कहते हैं। इसका संकलन ऋग्वेद पर आधारित है। इसका जो संकलन है किस पर है, तो ऋग्वेद पर ही आधारित है। इसमें 1810 सूक्त है जो प्रायः ऋग्वेद से ही लिए गए हैं। इसे भारतीय संगीत का जनक कहा जाता है। मोस्ट इंपोर्टेंट, भारतीय संगीत का जनक पूछा जाए किसे कहा जाता है, तो सामवेद को कहा जाता है। ऋग्वेद को पाठ को जो पढ़ता है उसे क्या कहा जाता है, तो होतरू। यजुर्वेद को अधर्वयु, सामवेद को उदात्रु कहा जाता है। यजुर्वेद तथा सामवेद में किसी भी विशिष्ट ऐतिहासिक घटना का वर्णन हमें देखने को नहीं मिलता है। अथर्ववेद, अथर्वा ऋषि द्वारा रचित इस वेद में कुल 731 मंत्र तथा लगभग 6000 पद है। ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ इस पर ध्यान दीजिएगा। 731 इसमें कहीं कहीं 730 देखने को मिलता है, लेकिन 731 सही है, याद रखिएगा। 731 मंत्र तथा लगभग 6000 पद है। इसके कुछ मंत्र ऋग्वैदिक मंत्रों से भी प्राचीनतम है, यानी कि जो ऋग्वेद का जो मंत्र है उससे भी प्राचीन इसमें कुछ मंत्र है। औषधि का उल्लेख सबसे पहले अथर्ववेद में मिलता है। औषधि का उल्लेख किसमें मिलता है, तो सर्वप्रथम किसमें, तो अथर्ववेद में ही मिलता है।
ऐतिहासिक दृष्टि से अथर्ववेद का महत्व इस बात से है कि इसमें सामान्य पुरुषों के विचारों तथा अंधविश्वासों का विवरण किसमें मिलता है? तो इसमें अथर्ववेद में मिलता है। विचारों तथा अंधविश्वासों का जो विवरण है यह अथर्ववेद में मिलता है। पृथ्वी सूक्त अथर्ववेद का प्रतिनिधि सूक्त माना जाता है। कौन सा? तो पृथ्वी जो सूक्त है ये अथर्ववेद का प्रतिनिधि सूक्त माना जाता है। इसमें मानव जीवन के सभी पक्षों जैसे कि गृह निर्माण, कृषि की उन्नति, व्यापारिक मार्गों का गहन यानी कि खोज, रोग निवारण, समन्वय, विवाह तथा प्रणय गीतों, राजभक्ति, राजा का चुनाव, बहुत से वनस्पतियों और औषधियों, साप, वशीकरण, प्रायश्चित, मातृभूमि, महात्म्य आदि का विवरण जो दिया गया है किसमें है? तो अथर्ववेद में है। कुछ जा कुछ मंत्रों में जादू टोने का भी वर्णन मिलता है। इसमें है? तो ये सब अथर्ववेद में देखने को मिलता है। अथर्ववेद में परीक्षित को कुरुओं का राजा कहा गया है, ये इंपॉर्टेंट है। इसमें तो अथर्ववेद में परीक्षित को किसको? तो कुरुओं का राजा कहा गया है। तथा कुरु देश की समृद्धि का सबसे अच्छा जो चित्रण किसमें मिलता है? तो इसी में मिलता है। इसमें सभा और समिति को प्रजापति की दो पुत्रियां कहा गया है। अथर्ववेद में किसे दो पुत्रियां कहा गया है? तो सभा और समिति को प्रजापति की दो पुत्रियां कहा गया है। वेदों को भी कई शाखाएं हैं, वेद के भी अन्य बहुत सारे शाखाएं हैं, तो यहाँ से इंपॉर्टेंट है, इसमें ध्यान रखिएगा। जैसे कि जो वैदिक अध्ययन और व्याख्या से जुड़े विभिन्न दृष्टिकोणों का क्या करता है? तो ये प्रतिनिधित्व करता है, यानी कि इसका सब शाखा है। तो शाखल जो है ये पूछा जाता है किसकी शाखा है, तो ऋग्वेद से जुड़ी एकमात्र जो जीवित शाखा है ये शाकल हो जाता है। और यजुर्वेद को देखिए, ऋग्वेद का शाकल हो गया, यजुर्वेद का जो है कृष्ण यजुर्वेद और शुक्ल यजुर्वेद दो शाखाओं में बांटा गया है। और मध्यांदिन और कानव शुक्ल यजुर्वेद तथा वात्स्यायन संहिता की शाखाएं हैं। ये किसका है? तो ये जो है ये शुक्ल यजुर्वेद अथवा वात्स्यायन संहिता की ये शाखाएं हैं। और कृष्ण यजुर्वेद से जो जुड़ी शाखाएं हो जाता है ये हो जाता है कृष्ण, इसका भी एक अलग शाखा हो जाता है कृष्ण का। तो ये कृष्ण जो देख रहे हैं इसका कृष्ण यजुर्वेद से जुड़ी जो शाखा है इसका चार है, तो काठक है, कनिष्ठल है, मैत्रायणी और तैत्तिरीय है। ये किसका है? तो ये कृष्ण यजुर्वेद का। और कृष्ण यजुर्वेद किसका है? तो कृष्ण यजुर्वेद यजुर्वेद का, ठीक है। कौथुम, रानायनीय और जैमिनीय या तवलकार सामवेद की शाखाएं हैं। तो सामवेद के तीन शाखाएं हो गया। और अथर्ववेद की शाखाएं सौन शौनक और पैपलाद जो है ये अथर्ववेद की शाखा है। तो इसको सब अलग अलग ट्री बना करके इसको लिख लीजिएगा। जैसे कि ऋग्वेद में हो जाता है तो ऋग्वेद में साकल हो जाएगा। यजुर्वेद में जो दो देखे हैं तो शुक्ल और यजुर्वेद, कृष्ण यजुर्वेद देखे हैं। तो शुक्ल में जो आया है ये मध्यांदिन और कानब जो आया है, ठीक है। और इसमें जो कृष्ण में आया है तो ये कृष्ण में आया है काठक है, कनिष्ठल है, मैत्रायणी और तैतई है। और सामवेद में जो देखे हैं तो इसमें कौथुम, रानायनी है, जैमिनी है, ये सब, या इसी को तवलकार भी ये सब कहा जाता है जो सामवेद की है। और अथर्ववेद का पूछा जाए तो शौनक और पैपलाद, तो शौनक और पैपलाद ये याद रखिए। और ये साकल, यहाँ से अधिक क्वेश्चन देखने को मिलता है। अगर साकल के बारे में पूछा जाए तो ये किसका हो जाता है, तो ऋग्वेद का एकमात्र जो शाखा है ये कौन सा है, तो साकल है। और शौनक और पैपलाद अगर पूछा जाए तो ये अथर्ववेद का हो जाता है। सबसे प्राचीन वेद ऋग्वेद और सबसे बाद का जो वेद है ये कौन सा है, तो अथर्ववेद है। ठीक है, ब्राह्मण, अरण्यक और तथा उपनिषद। आगे इसमें जो दिया गया है कि संहिता, यानी कि जो देखे हैं चारों वेदों का जो था ऋग्वेद, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, ये सब के बाद में कौन सा आता है, तो संहिता इसी को ना कहा गया था। तो इसके बाद संहिता के पश्चात ब्राह्मणों, अरण्यक को, अरण्यक क्या है कि यह सब गद्यों में लिखा गया था, तथा उपनिषदों का स्थान है। इसमें उत्तर वैदिक कालीन समाज और संस्कृति के विषय में जानकारी प्राप्त होती है। इसमें तो इसमें उत्तर वैदिक कालीन समाज तथा संस्कृति के विषय में जानकारी प्राप्त होती है। ब्राह्मण ग्रंथ वैदिक संहिताओं की व्याख्यान करने के लिए गद्य में लिखे गए हैं। ब्राह्मण ग्रंथ जो है किसमें लिखे गए हैं, तो गद्य में लिखे गए हैं। प्रत्येक संहिता के लिए अलग अलग ब्राह्मण ग्रंथ है, सबके लिए अलग अलग ब्राह्मण ग्रंथ है, यानी कि संहिता यानी कि वेद जो था ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, इसी को संहिता कहा गया था। तो सबके लिए अलग अलग ब्राह्मण ग्रंथ है जिसमें सारणी में दिया गया। जैसे कि यहाँ देखिए, यह इंपॉर्टेंट है, यहाँ से पूछा जाता है। ऋग्वेद का ब्राह्मण ग्रंथ पूछा जाए तो ऐतरेय और कौशिक की, यजुर्वेद का तैत्तिरीय और शतपथ हो जाता है, सामवेद का पंचविश, अथर्ववेद का गोपथ हो जाता है। तो ऋग्वेद, वेद यानी कि ऋग, इसमें री, री से हम लोग ऋषि लिखते हैं ना, तो ऋषि लिखते हैं, तो इसमें थोड़ा सा एक ट्रिक पर ध्यान रखिएगा कि ऋषि यानी कि काशी, देखिए इसमें कौशिकी, काशी का जो इसमें जो ऋषि होते हैं उसमें एत होता है, मतलब कि वो इतराते हैं थोड़ा, उसमें थोड़ा अधिक मतलब कि एब होता है, तो एत में से यहाँ रखिए। तो ऋग्वेद का हो गया इसमें क्या, तो ऐतरेय और कौशिक की, काशी से कौशिक की। यजुर्वेद, यजु, यजुर्वेद मतलब कि तैत्तिरीय और शतपथ है। यजु मतलब ये जू जाएगा मतलब कि चिड़ियाघर जाएगा, सत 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 मतलब कि सत बोल, तो तैत्तिरीय, ठीक है। तो ये हो गया शतपथ। और सामवेद मतलब कि साम मतलब गायन होता है, बताए थे ना तब पंचबीस मतलब कि किसी को गाने से पहले हम लोग क्या करते हैं कि विश करते हैं कि भाई चलो तुमको विश कर दे रहे हैं कि अच्छा गाओ। और अथर्ववेद, इसमें जादू टोना का देखे थे तो उस पथ पर जो जाता है अथर्ववेद तो गोपथ है, ठीक है, तो गोपथ इसका हो गया अथर्ववेद का। ये इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो ऋग्वेद का अगर पूछा जाए ब्राह्मण ग्रंथ तो ऐतरेय और कौशिकी हो जाता है, यजुर्वेद का तैत्तिरीय और शतपथ हो जाता है, सामवेद का पंचविश हो जाता है, अथर्ववेद का गोपथ हो जाता है। इन ब्राह्मण ग्रंथों में से हमें परीक्षित के बाद यानी कि जो राजा परीक्षित था उसके बाद और बिंबिसार यानी कि जो मगध का जो राजा था बिंबिसार के पूर्व की घटनाओं का ज्ञान हमें प्राप्त होता है। किससे? तो ब्राह्मण ग्रंथों से। ऐतरेय में राजा से जो ऐतरेय अभी जो देखे हैं ना, यहाँ देखे हैं ना किसका है, तो ऐतरेय यानी कि ऋग्वेद का जो ब्राह्मण ग्रंथ है ऐतरेय, तो इससे कहा जाता है कि ऐतरेय में राज्याभिषेक के लिए नियम और कुछ प्राचीन राजाओं के नाम इसमें क्या है कि दिए गए हैं।
शतपथ में गंधार, शल्य, कैकेयी, कुरु, पंचाल, कौशल, विदेह आदि राजाओं का उल्लेख मिलता है। शतपथ ब्राह्मण में देखिए, इसमें जो शतपथ ब्राह्मण आया था किसका है? तो यजुर्वेद का है। तो ये सब याद होना चाहिए। यजुर्वेद का किसमें है? तो सत सत बोल बताए थे ना, यजु जाएगा सत बोल। तो शतपथ में किसका था? गंधार का, शल्य, कैकेय, कुरु, पंचाल, कौशल, विदेह आदि राजाओं का उल्लेख किसमें मिलता है? तो शतपथ ब्राह्मण में मिलता है। वैदिक साहित्य में ऋग्वेद के बाद किसका? तो शतपथ ब्राह्मण का ही स्थान आता है। अरण्यक में यज्ञ से जुड़े कर्म कांडों की दार्शनिक और प्रतीकात्मक अभिव्यक्त है। किसमें? तो अरण्यक में। उपनिषद की संख्या कितनी है? तो 108 जो है ये उपनिषदों की संख्या 108 है। लेकिन अगर पुराणों की संख्या पूछा जाए कि पुराण की संख्या कितना है तो ये 18 हो जाता है, जिसमें से 13 को मूलभूत उपनिषदों की श्रेणी में रखा जाता है। उपनिषद की संख्या 108 है, इसमें से 13 को मूलभूत उपनिषदों की श्रेणी में रखा गया है। इसमें यज्ञ से जुड़े दार्शनिक विचार, शरीर, ब्रह्मांड, आत्मा तथा ब्रह्मा की व्याख्या की गई है। किसमें? तो उपनिषद में। स्त्री की सर्वाधिक गिरी हुई स्थिति मैत्रेयी संहिता से प्राप्त होती है, जिसमें जुआ और शराब की भांति स्त्री को पुरुष का तीसरा मुख्य दोष बताया गया है। तो स्त्री की सर्वाधिक गिरी हुई जो स्थिति है किससे प्राप्त होता है? तो मैत्रेयी संहिता से प्राप्त होती है। शतपथ ब्राह्मण में स्त्री को पुरुष की अर्धांगिनी कहा गया है। तो शतपथ ब्राह्मण अभी देखे थे किसका है? तो यहाँ देखिए शतपथ यजुर्वेद का शतपथ ब्राह्मण। तो इसमें जो है शतपथ ब्राह्मण में स्त्री को पुरुष की अर्धांगिनी कहा गया है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है ये। जवालो उपनिषद में चारों आश्रमों का उल्लेख मिलता है। किसमें? तो जवालो जो उपनिषद है इसमें चारों आश्रमों का उल्लेख मिलता है। इस पर स्टार लगाइएगा, ये सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चार आश्रम कौन सा? तो ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, संन्यास और वानप्रस्थ जो होता है ये चार आश्रम है। इसमें उसके आगे कह रहा है कि स्मृति ग्रंथों में सबसे प्राचीन और प्रामाणिक मनुस्मृति मानी जाती है। जो स्मृति है यानी कि मेमोरी, मेमोरी के आधार पर जो याद है, मतलब याद के आधार पर स्मृति ग्रंथों में सबसे प्राचीन और प्रामाणिक मनुस्मृति मानी जाती है। यह शुंग काल का मानक ग्रंथ है, यहाँ से इंपॉर्टेंट है, ये याद रखिएगा। स्मृति ग्रंथ शुंग काल का ये मानक ग्रंथ है। नारद स्मृति गुप्त युग के विषय के बारे में जानकारी प्राप्त करता है। जो नारद स्मृति है ये गुप्त युग के बारे में क्या करता है? तो जानकारी प्रदान करता है। वेदांग और सूत्र, तो वेदांग जो होता है वेदों को भली भांति समझने के लिए छह वेदांगों की रचना हुई। वेदांगों की संख्या पूछा जाएगा कितना? तो छह। पुराण की संख्या अठारह। ठीक है, तो वेदांगों के जो छह रचना, ये समझने के लिए छह वेदांगों की रचना हुई, जिसमें से वेदा शिक्षा हो गया, शिक्षा है, कल्प है, निरुक्त है, व्याकरण, छंद और ज्योतिष होता है। तो शिक्षा यानी कि शुद्ध उच्चारण शास्त्र के लिए शिक्षा, कल्प कर्मकांडीय विधि, इसमें कल्प में निरुक्त शब्दों के व्युत्पत्ति का शास्त्र जो है ये निरुक्त है, और व्याकरण, छंद और ज्योतिष, ये छह क्या है? तो वेदांगों की संख्या जो है ये छह है। यहाँ से इंपॉर्टेंट है, ये इसको याद रखिएगा।
आगे जो है इसमें एक मिनट कहता है, वैदिक साहित्यों को अक्षुण्य बनाए रखने के लिए सूत्र साहित्य का प्रणयन किया गया। स्रोत गृह तथा धर्म सूत्रों के अध्ययन से हमें यज्ञ विधि विधानों, कर्मकांडों तथा राजनीति विधि और व्यवहार से संबंधित महत्वपूर्ण बातें ज्ञात करते हैं। किससे? तो वैदिक साहित्य में अक्षुण्ण बना रखने के लिए सूत्र साहित्य का क्या हुआ तो प्रणयन किया गया। किसका? तो सूत्र साहित्य का, यानी कि क्यों, क्यों? तो वैदिक साहित्य को अक्षुण्ण बना रखने के लिए। तो इसमें कहता है कि स्रोत गृह तथा धर्म सूत्र के अध्ययन से हमें यज्ञ विधि विधानों, यानी कि यज्ञ का जो विधि विधान होता है इसका कर्मकांडों तथा राजनीति विधि और व्यवहार से संबंधित महत्वपूर्ण ज्ञान बातें ज्ञात करते हैं। प्रमुख सूत्रकारों में गौतम, बादरायण, आपस्तम्ब, वशिष्ठ आदि के नाम विशेष रूप से क्या है तो ये उल्लेखनीय है। इसका जो सूत्रकार हो जाता है, सूत्रों में गौतम धर्म सूत्र सबसे प्राचीन माना जाता है। तो किसे सबसे प्राचीन माना जाता है? तो गौतम धर्म सूत्र को सबसे प्राचीन माना जाता है। उसके आगे जो है ये पुराण है, यानी कि जो चार जो प्रमुख स्रोत थे इसमें क्या, तो जो पुराण जो आता है धर्म, जैसे कि बताए थे ना कि धर्म ग्रंथ ऐतिहासिक ऐतिहासिक होता है, तो इसमें पुराण तो, तो ऐतिहासिक ग्रंथ में ये पुराण आ जाता है। तो पुराण भारतीय ऐतिहासिक कथाओं का सबसे अच्छा क्रमबद्ध विवरण जो हमें देखने को मिलता है ये पुराणों में ही मिलता है। भारतीय ऐतिहासिक कथाओं का सबसे अच्छा क्रमबद्ध विवरण किसमें मिलता है? तो पुराण में मिलता है। इसके रचयिता लोमहर्ष है अथवा इसके पुत्र उग्रश्रवा माने जाते हैं। जो भी ऑप्शन में रहे, इसके जो रचयिता लोमहर्ष अथवा इनके पुत्र जो है उग्रश्रवा को माने जाते हैं। इसकी संख्या कितना है? तो अठारह है। अभी बताए हैं ना कि पुराणों की संख्या अठारह है, जिसमें से केवल पांच जो है मत्स्य, वायु, विष्णु, ब्राह्मण और भागवत से ही राजाओं की वंशावली पाई जाती है। तो इसमें से जो संख्या है केवल पांच में, जिसमें से कहा जाता है कि मत्स्य में, वायु में, विष्णु में, ब्राह्मण और भागवत से ही राजाओं की वंशावली पाई जाती है। विष्णु पुराण से संबंधित जो वंश हो जाता है मौर्य वंश। मत्स्य मतलब आंध्र सातवाहन। वायु जो होता है ये कैसा होता है? तो वायु गुप्त होता है, इसे हम लोग नहीं देख सकते हैं। तो वायु पुराण में गुप्त वंश के बारे में जानकारी, विष्णु से मौर्य वंश, मत्स्य से आंध्र सातवाहन। पुराणों में मत्स्य पुराण सबसे प्राचीन और प्रमाणिक है। मत्स्य पुराण जिसमें किसमें तो आंध्र सातवाहन वंश के बारे में जानकारी मिलता है। तो मत्स्य पुराण सबसे प्राचीन और क्या है? तो ये प्रामाणिक है। अधिकतर पुराण सरल संस्कृत श्लोक में लिखे गए हैं। किसमें? तो अधिकतर जो पुराण है सरल संस्कृत श्लोक में लिखे गए हैं। स्त्रियां तथा शूद्र जिन्हें वेद पढ़ने की अनुमति नहीं थी वे भी पुराण सुन सकते थे। पुराणों का पाठ पुजारी मंदिरों में किया करते थे। पुराणों का जो पाठ है ये कौन करते थे? तो पुजारी मंदिरों में किया करते थे। सामाजिक और सांस्कृतिक दृष्टि से अग्नि पुराण का काफी महत्व है, जिसमें राजतंत्र के साथ साथ कृषि संबंधी विवरण भी दिया गया है। इसमें तो अग्नि पुराण में।
जिसमें राजतंत्र के साथ साथ कृषि संबंधी विवरण भी देखने को मिलता है। अगर पूछ दिया जाए कि राजतंत्र के साथ साथ कृषि संबंधी विवरण किसमें देखने को मिलता है, तो अग्नि पुराण में देखने को मिलता है। बौद्ध, जैन और अन्य साहित्य, तो जातक में बौद्ध के पूर्व जन्म की कहानी वर्णित है, इसमें स्टार लगाइए। जातक में ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि बुद्ध के पूर्व जन्म की कहानी किसमें वर्णित है, तो जातक में। हीनयान का प्रमुख ग्रंथ कथा वस्तु है। आगे पढ़ने को मिलेगा डिटेल्स में, बौद्ध ग्रंथ, जैन, बौद्ध धर्म, जैन धर्म, ये सब मिलेगा। तो हीनयान का प्रमुख ग्रंथ कौन सा है, तो कथा वस्तु है, जिसमें महात्मा बुद्ध का जीवन चरित्र अनेक कथानकों के साथ वर्णित है। हीनयान, महायान, ये सब आगे देखने को मिलेगा। तो जिसमें महात्मा बुद्ध के जीवन का चरित्र अनेक कथानकों के साथ किसमें वर्णित है, तो कथा वस्तु है। जैन साहित्य को आगम कहा जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जैन साहित्य को क्या कहा जाता है, तो आगम कहा जाता है। जैन धर्म का प्रारंभिक इतिहास कल्पसूत्र से ज्ञात होता है। जैन धर्म का जो प्रारंभिक जो इतिहास है हमें कल्पसूत्र से प्राप्त होता है। जैन ग्रंथ भगवती सूत्र में महावीर के जीवन कृत्यों तथा अन्य समकालिकों के साथ उनके संबंधों का जो विवरण देखने को मिलता है, ये किसमें मिलता है, तो भगवती सूत्र में मिलता है। जैन ग्रंथ जो भगवती सूत्र में है, सोलह महाजनपदों का जो उल्लेख मिलता है यह भगवती सूत्र में, और उत्तर निकाय जो बौद्ध ग्रंथ है उसमें हमको देखने को मिलता है। तो ऐसे बता दिए हैं, सब आगे पढ़ने को मिलेगा। अर्थशास्त्र में लेखक, अर्थशास्त्र के लेखक जो है चाणक्य या कौटिल्य या विष्णुगुप्त, तीनों एक ही है, मतलब कि इसी का अलग अलग नाम है। कौटिल्य कहिए, विष्णुगुप्त कहिए, चाणक्य कहिए। इसका लेखक कौन है, तो चाणक्य है। यह पंद्रह अधिकरणों और एक सौ अस्सी प्रकरणों में विभाजित है। तो ये पंद्रह अधिकरण, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है कि अर्थशास्त्र कितने अधिकरणों में विभाजित है, तो पंद्रह अधिकरणों में विभाजित है। इस पर इंपॉर्टेंट कर लीजिएगा। इसमें मौर्यकालीन इतिहास की जानकारी प्राप्त होती है। किससे, तो अर्थशास्त्र से। किसका जानकारी, तो मौर्य काल के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। इसका अगर अनुवादक पूछा जाए किसका, तो अर्थशास्त्र का अनुवादक तो श्याम शास्त्री है। संस्कृत साहित्य में ऐतिहासिक घटनाओं को क्रमबद्ध लिखने का सर्वप्रथम प्रयास संस्कृत साहित्य में किसमें, तो कल्हण के द्वारा किया गया। कल्हण द्वारा जो रचित पुस्तक राजतरंगिणी, जिसमें राजाओं की नदी, इस ग्रंथ में आठ सर्ग है। तो इसमें यह भी इंपॉर्टेंट है। राजतरंगिणी अगर देखिए यहाँ अर्थशास्त्र पंद्रह अधिकरणों में विभाजित है, इस पर स्टार लगाइए, यहाँ से पूछा जाता है राजतरंगिणी कितने सर्ग में, तो आठ सर्ग में ये विभाजित है। इस ग्रंथ में आठ सर्ग है, जिसे तरंगिणी की संज्ञा दी गई है। तो यहाँ से इस पर इंपॉर्टेंट, यहाँ स्टार लगाइएगा, यह क्वेश्चन पूछा जाएगा। इसमें तरंग जिन्हें तरंगी की संज्ञा दी गई है, जिसमें प्रारंभ से लेकर के बारहवीं सदी तक के कश्मीर के शासकों का वर्णन हमें मिलता है। किसमें? तो राज तरंगिणी में। इसका लेखक कौन? तो कलहन के द्वारा। किसमें? तो संस्कृत में लिखा गया है ये। अरबों की सिंध विजय का वृतांत चचनामा, चचनामा जो अरबों का जो सिंध विजय का वृतांत है ये किसमें देखने को मिलता है? तो चचनामा में। इसका लेखक कौन है? तो अली अहमद अब्दाली, इसमें सुरक्षित है। अष्टाध्यायी संस्कृत भाषा व्याकरण की जो प्रथम पुस्तक है ये कौन सा है? तो अष्टाध्यायी ही है। इसका लेखक कौन है? तो पाणिनि है। इसमें मौर्य के पहले का इतिहास, जो मौर्य के पहले का इतिहास तथा मौर्य युगीन राजनीतिक व्यवस्था की जानकारी किससे प्राप्त होता है? तो अष्टाध्यायी का जो पान ये, ये अष्टाध्यायी से प्राप्त होता है। इसका जो लेखक है कौन सा है? तो ये पाणिनि है। इसमें मौर्य के पहले का इतिहास यानी कि मौर्यकालीन जो इतिहास था इससे पहले का इतिहास तथा मौर्य युगीन राजनीतिक व्यवस्था की अवस्था की जानकारी हमें इससे प्राप्त होती है। अष्टाध्यायी में पहली बार लिपि शब्द का प्रयोग हुआ है, यानी कि लिपि कैसे भी देवनागरी लिपि अलग अलग जो लिपि होता है, तो अष्टाध्यायी में सबसे पहले लिपि शब्द का प्रयोग किया गया। कात्यायन की गार्गी संहिता एक इसमें इंपॉर्टेंट है, यहाँ कात्यायन इसमें याद रखिएगा कि कात्यायन की गार्गी संहिता एक ज्योतिष ग्रंथ है। कैसा है? तो ये एक ज्योतिष ग्रंथ है, फिर भी इसमें भारत पर होने वाले यवन आक्रमण का उल्लेख इसमें हमें मिलता है। भारत पर जो यवन का जो आक्रमण हुआ था ये किसमें मिलता है? तो कात्यायन की जो गार्गी संहिता है इसमें हमको मिलता है। पतंजलि पुष्यमित्र शुंग के पुरोहित थे। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, पतंजलि जो कौन थे? तो पुष्यमित्र शुंग के क्या थे? तो पुरोहित थे। इनके महाभाष्य से शुंगों के इतिहास का पता चलता है। किसके? तो इसके जो महाभाष्य से हमें क्या पता चलता है? तो शुंगों के इतिहास के बारे में पता चलता है। विदेशी यात्रियों से मिलने वाले जानकारी, आगे जो है टॉपिक इसमें विदेशी यात्रियों से मिलने वाली जानकारी। यूनानी रोमन लेखक टेसियस, ये ईरान का क्या था? तो ये राजवैद्य था। आप लोग क्या कीजिएगा ना कि वीडियो देखने के बाद नया जो लूसेंट का जो बुक होगा उसे ले लीजिएगा, और नए विद्यार्थियों के लिए काफ़ी ये रामबाण है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। तो उसको लेकर के उसके बाद एक बार देखने के बाद वहाँ से खुद से रीडिंग कर लीजिएगा, काफ़ी महत्वपूर्ण मतलब कि काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएगा आप सबके लिए, लंबे समय तक याद हो जाएगा, भूल, भूलिएगा नहीं। तो टेसियस है ये ईरान का राजवैद्य था, और इसका जो ऑब्जेक्टिव होगा उसको लूसेंट से करा देंगे, जो भी इंपॉर्टेंट जो भी पढ़ रहे हैं सारा क्वेश्चन लूसेंट ये घटना चक्र से मिल जाएगा। टेसियस है ये ईरान का क्या था? तो राजवैद्य था। भारत के संबंध में इसका विवरण आश्चर्यजनक कहानियों से परिपूर्ण होने के कारण क्या है? तो अविश्वसनीय है, यानी कि जो मन किया जैसा मन किया वो कहानी मतलब कि इसमें लिखना शुरू कर दिया, ठीक है। तो आश्चर्यजनक कहानियों से परिपूर्ण होने के कारण क्या है, तो ये अविश्वसनीय है। टेसियस ये कहाँ का, तो ईरान का राजवैद्य था। और हेरोडोटस, इसे क्या पढ़े ही होइएगा, जानते ही होइएगा, इन्हें क्या कहा जाता है, तो इतिहास का पिता कहा जाता है। इसने अपनी पुस्तक हिस्टोरिका में पांचवी शताब्दी ईसा पूर्व के भारत फारस संबंध के बारे में जानकारी ये दिया है, वर्णन किया है, परंतु इसका विवरण भी अनुश्रुतीय और अफवाहों पर आधारित है। यानी कि इसमें भी क्या है कि अनुश्रुत यानी कि दूसरे के सुनी सुनाई बातों को लिख दिया और इसमें भी काफी अफवाह देखने को मिलता है। सिकंदर के साथ आने वाले लेखकों में निरियाकस, तो सिकंदर यहाँ इंपॉर्टेंट हो जाता है। सिकंदर महान के साथ आने वाले लेखकों में निरियाकस, अनेस, अनेसीकरट्स तथा अरिस्टोबुलस का विवरण अधिक प्रमाणिक, प्रमाणिक और क्या है तो विश्वसनीय है। तो यहाँ से ये इंपॉर्टेंट है। तो सिकंदर के साथ आने वाले लेखकों में निरियाकस था, अनेसीकरट्स था और अरिस्टोबुल्स, तो ये तीनों जो नाम है ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाएगा। मेगास्थनीज यह सेल्यूकस निकेटर का राजदूत था। ये क्या था, तो जो सेल्यूकस निकेटर था इसका राजदूत था, जो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था। किसके, तो चंद्रगुप्त मौर्य के राज दरबार में कौन आया था, तो मेगास्थनीज आया हुआ था। ये किसका राजदूत था, तो सेल्यूकस निकेटर का राजदूत था, जो चंद्रगुप्त मौर्य के राज दरबार में आया था। इसने अपनी पुस्तक इंडिका में से मौर्य युगीन समाज और संस्कृति के विषय में जानकारी मिलता है। यानी कि इंडिका के से मौर्य युगीन समाज के और संस्कृति के बारे में हमें क्या जानकारी, ये इससे जानकारी मिलता है। तो किससे मिलता है, तो इंडिका से मिलता है। इंपॉर्टेंट है। और इसका जो लेखक अगर पूछा जाए तो मेगास्थनीज, बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, इसलिए ये ध्यान रखिएगा। डाइमेकस, तो यह सीरियन नरेश अंटियोकस का राजदूत था। यह सीरियन नरेश जो था, ये अंटियोकस कहिए या अंटियोकस कहिए, जो कहिए, इसका राजदूत था जो बिंदुसार के राज दरबार में आया था। तो डाइमेकस किसके राज दरबार में आया था, तो बिंदुसार के राज दरबार में आया था। इसका विवरण भी मौर्य युग से संबंधित है। इसका भी विवरण किससे, तो मौर्य युग के बारे में जानकारी देता है। डायोनिसियस, यह मिस्र नरेश टॉलमी फिलाडेल्फस का राजदूत था जो अशोक के राज दरबार में आया था। डायोनिसियस किसके दरबार में आया था, तो अशोक के राज दरबार में आया था। यह मिस्र नरेश टॉलमी जो फिलाडेल्फस था इसका ये राजदूत था। टॉलमी जो आया था इसने दूसरी शताब्दी में भारत का भूगोल नामक पुस्तक लिखी। अभी शुरू शुरू में अगर आप पढ़ रहे होंगे, नए नए पढ़ रहे होंगे, तो थोड़ा बहुत ये हार्ड लग सकता है, लेकिन ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है, मैच the following में भी दे देता है कि बताइए किसके दरबार में आया था, कहाँ से आया था। और कोई भी एग्जाम हो गया, छोटा से लेकर के बड़ा कोई भी एग्जाम हो गया, यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिलता है तो मिलता ही है, इसलिए इसको याद कर लीजिएगा। टॉलमी जो है दूसरे शताब्दी में भारत का भूगोल नामक पुस्तक लिखी। प्लिनी, ये बीपीएससी में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, एसआई बी सॉरी बीपीएसएससी में पूछा जा चुका है, यानी कि एसआई जो हुआ था इसका जो पीटी हुआ था इसमें क्वेश्चन पूछा गया है प्लिनी के बारे में। इसने प्रथम शताब्दी में नेचुरल हिस्ट्री नामक पुस्तक लिखी थी। नेचुरल हिस्ट्री पुस्तक के लेखक कौन है, क्वेश्चन यही था, तो इसमें याद रखिएगा प्लिनी है।
इसमें भारतीय पशुओं, पेड़ पौधे, खनिज पदार्थों आदि के बारे में इसमें क्या होता है कि विवरण मिलता है। पेरिप्लस ऑफ एरिथ्रियन सी, ये क्वेश्चन बीपीएससी 2018 के पीटी में पूछा गया क्वेश्चन है। पेरिप्लस ऑफ एरिथ्रियन सी, इसका जो लेखक के बारे में पूछा गया था, तो इसका जो लेखक है अज्ञात है। सॉरी, इस पुस्तक के बारे में लेखक के बारे में जानकारी नहीं है। इसके बारे में क्या है कि कोई जानकारी नहीं है, ठीक है। यह लेखक करीब 80 ईस्वी में हिंद महासागर की यात्रा पर आया था, यानी कि 80 एडी में यह हिंद महासागर की यात्रा पर आया था। इसने उस समय के भारत के बंदरगाहों तथा व्यापारिक वस्तुओं के बारे में क्या किया है कि जानकारी दी है। chini lekhak, अब जो है इसके यूनानी रोमन के बाद में अब जो आया ये chini lekhak, ठीक है, तो फाहियान, यह चीनी यात्री गुप्त नरेश चंद्रगुप्त द्वितीय के राज दरबार में आया था। तो फाहियान किसके दरबार में आया था? चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में आया था। ये नाम इंपॉर्टेंट है, यहाँ से याद रखिए। पूछा जाएगा कि जो फाहियान है चीनी यात्री किसके राज दरबार में आया था, तो चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में आया था। इसने अपने विवरण में मध्य प्रदेश के समाज और संस्कृति के बारे में वर्णन किया है। तो फाहियान किसमें? तो मध्य प्रदेश के समाज और संस्कृति के बारे में वर्णन है। इसमें मध्य प्रदेश की जनता को सुखी और समृद्ध बताया गया है। उस समय बताया था कि मध्य प्रदेश का जो जनता था ये सुखी और समृद्ध था। यह चौदह वर्षों तक भारत में रहा। तो कितने वर्ष तक भारत में रहा? तो चौदह वर्ष तक एक भारत में रहा। शयुगन जो था ये 518 ईस्वी में भारत आया था। कब? तो 518 ईस्वी में यह भारत आया था। इसने अपने तीन वर्षों की यात्रा में बौद्ध धर्म की प्राप्तियां एकत्रित की। और वेनसांग, यहाँ से ये इंपॉर्टेंट है, तो यह हर्षवर्धन, ह से वेनसांग और ह से हर्षवर्धन, याद रखिएगा। इसके शासनकाल में भारत आया था। वेनसांग छह सौ उनतीस ईस्वी में चीन से भारतवर्ष के लिए प्रस्थान किया। ये डेट इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। और लगभग एक वर्ष की यात्रा के बाद यानी कि 630 में यह भारत पहुंच गया, कपीसा पहुंचा। भारतीय जो राज्य है यह कहाँ पहुंचा? तो कपीसा पहुंचा। और 15 वर्षों तक ठहर कर, यानी कि 30 से लेकर के 15 यानी कि 45, तो 645 ईस्वी में क्या हुआ कि ये चीन लौट गया। वह बिहार में नालंदा जिला स्थित नालंदा विश्वविद्यालय में अध्ययन करने तथा भारत से बौद्ध धर्मों को ग्रंथों को एकत्र कर ले जाने के लिए आया था। कहाँ? तो ये नालंदा विश्वविद्यालय का ये छात्र रह चुका था। कौन? तो वेनसांग। और यहाँ से जो बौद्ध ग्रंथ को ये एकत्रित एकत्र कर क्या किया कि ये चीन ले गया। इसका भ्रमण वृत्तांत सी यू की नाम से प्रसिद्ध है। ये इंपॉर्टेंट है, वेनसांग का सी यू की, याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, बहुत बार पूछा जा चुका है। जिसमें 138 देशों का विवरण मिलता है। इसने हर्षकालीन समाज, धर्म तथा राजनीति के बारे में वर्णन किया है। किसका? तो इसने हर्ष के जो इसमें जो समाज है, इसका वर्णन किया है। इसने हर्षकालीन समाज, धर्म तथा राजनीति के बारे में वर्णन किया है। इसके अनुसार सिंध का जो राजा था कौन था? सिंध का जो राजा था यह शूद्र था। वेनसांग ने बुद्ध की प्रतिमा के साथ साथ सूर्य और शिव की प्रतिमाओं का भी पूजन किया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है ये क्वेश्चन। तो वेनसांग ने बुद्ध की प्रतिमा किसने पूछ क्वेश्चन पूछा जाएगा, यहाँ वेनसांग है तो इसको ध्यान रखिएगा। पूछेगा कि किसने सूर्य और शिव की प्रतिमाओं का मतलब कि बुद्ध की प्रतिमा के साथ साथ सूर्य और शिव की प्रतिमा का भी पूजन किया था, था वेनसांग के द्वारा। वेनसांग के अध्ययन के समय नालंदा विश्वविद्यालय के कुलपति कौन थे? तो आचार्य शीलभद्र थे। कौन थे? तो आचार्य शीलभद्र थे। यह विश्वविद्यालय बौद्ध दर्शन के लिए प्रसिद्ध था। नालंदा विश्वविद्यालय के बारे में कहा जा रहा है कि किस लिए? तो ये बौद्ध दर्शन के लिए प्रसिद्ध था। इत सिंह सातवीं शताब्दी के अंत में भारत आया, ये भी चीनी था। इसने अपने विवरण में नालंदा विश्वविद्यालय, विक्रमशिला विश्वविद्यालय तथा अपने समय के भारत का वर्णन किया है। तो नालंदा विश्वविद्यालय, विक्रमशिला विश्वविद्यालय जो भागलपुर में पड़ता है, तथा अपने समय के भारत का क्या किया है, ये वर्णन किया है। इसके बाद कौन आया? तो सी में जो है arbi lekhak अलबरूनी के बारे में, तो ये मोहम्मद गजनवी के साथ भारत आया था। ठीक है, अलबरूनी ख्वारिज्म या खीव यानी कि आधुनिक तुर्कमेनिस्तान का रहने वाला था। अलबरूनी किसके साथ आया था? तो मोहम्मद गजनवी के साथ भारत आया था। ये अलबरूनी ख्वारिज्म या खीव यानी कि आधुनिक जो तुर्कमेनिस्तान का रहने वाला था। अरबी में लिखे गई इसकी जो विकृति है किताबुल हिंद या तहकीक हिंद, जिसे हिंदी में भारत की खोज, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है किसके द्वारा? तो अलबरूनी के द्वारा। किताबुल हिंद या तहकीक हिंद के लेखक पूछा जाए तो अलबरूनी। आज भी इतिहासकारों के लिए एक महत्वपूर्ण स्रोत है। यह विस्तृत ग्रंथ है जो धर्म और दर्शन, त्योहारों, खगोल विज्ञान, कीमिया, रीति रिवाजों, प्रथाओं, सामाजिक जीवन, भार तौल तथा मापक विधियां, मूर्तिकला, कानून, माप मापतंत्र विज्ञान आदि विषयों पर आधार पर 80 अध्यायों में विभाजित है। ये कितने अध्यायों में है? किताबुल हिंद अगर पूछा जाए कितने अध्यायों में विभाजित है तो 80 अध्यायों में विभाजित है। इसमें राजपूत कालीन समाज, धर्म, रीति रिवाज, राजनीति आदि पर सुंदर प्रकाश डाला गया है। किसमें? तो किताबुल हिंद पर। एक मिनट, उसके आगे जो है इब्न बतूता, इसके द्वारा अरबी भाषा में लिखा गया यात्रा वृत्तांत जिसे रेहला कहा गया है। क्या कहा गया है? तो रेहला कहा गया है। रेहला किसके द्वारा? तो इब्न बतूता के द्वारा लिखा गया है, अरबी भाषा में लिखा गया है। यह भी इंपॉर्टेंट है, इसको पर भी ध्यान दीजिएगा। चौदहवीं शताब्दी में भारतीय उपमहाद्वीप के सामाजिक तथा सांस्कृतिक जीवन के विषय में बहुत ही प्रचुर तथा सबसे रोचक जानकारियां देता है।
1333 ईस्वी में दिल्ली पहुंचने पर इसकी विद्वता से प्रभावित होकर के सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक यानी कि एमबीटी ने उसे दिल्ली का काजी या न्यायाधीश नियुक्त किया। कब ये पहुंचा था? 1333 में यह दिल्ली पहुंच गया। इसके जो विद्वता से प्रभावित होकर के जो एमबीटी था, जिसे पागल एमबीटी मोहम्मद बिन सुल्तान, मोहम्मद बिन जो सुल्तान था, इसे मतलब किसे तो इब्न बतूता को दिल्ली का काजी या न्यायाधीश जो है ये नियुक्त किया। अन्य लेखक में जो है तारानाथ, ये तिब्बती लेखक था। कहाँ का लेखक था? तो तिब्बत का था। इसने कन कंगयूर तथा तंगयूर नामक ग्रंथ की रचना की। इसने भारतीय इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है। तो यहाँ से तो बहुत कम अन्य लेखक, तारानाथ ये तिब्बती लेखक था, बस यहाँ याद रखिएगा। अगर पूछ दिया जाए इसका जो ग्रंथ है तो कंगयूर है और तंगयूर है। मार्को पोलो ये तेरहवीं शताब्दी के अंत में पांड्य देश की यात्रा पर आया था। किस पर? तो पांड्य देश की यात्रा पर आया था। इसका विवरण जो है पांड्य इतिहास के अध्ययन के लिए उपयोगी है। इसका जो विवरण है पांड्य इतिहास के अध्ययन के लिए, चोर चेल पांडे जो पढ़ने को मिलेगा दक्षिण का, तो इसमें जो है पांड्य इतिहास के अध्ययन के लिए उपयोगी है। पुरातत्व संबंधी साक्ष्य से मिलने वाली जानकारी, तो पुरातत्व संबंधी साक्ष्य जो चौथा जो है ये मतलब देखे थे ना कि अलग अलग जो धर्म ग्रंथ ऐतिहासिक ग्रंथ पुरातन लेखकों का और पुरातत्व संबंधित, तो इसमें है पुरातत्व संबंधित साक्ष्यों से मिलने वाली जानकारी। भारतीय पुरातत्व शास्त्र का पितामह सर अलेक्जेंडर कनिंघम को कहा जाता है, यानी कि फादर ऑफ इंडियन आर्कियोलॉजी किसे? तो ये कहा जाता है सर अलेक्जेंडर, अलेक्जेंडर कनिंघम को कहा जाता है। इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये याद रखिएगा। 1400 ईसा पूर्व के अभिलेख यानी कि बोजाग कोई एशिया माइनर से ये सब कहा जैसे वैदिक देवता मित्र, वरुण और इंद्र और नास्ते यानी कि अश्विनी कुमार के नाम मिलते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट है, इसमें से क्वेश्चन दे दिया जाएगा कि बताइए जो 1400 ईसा पूर्व, यानी कि देखिए 1400 ईसा पूर्व का अभिलेख है ये बोजाग कोई, जिसे एशिया माइनर भी कहा गया, से वैदिक देवता, इसमें कौन था? मित्र का, वरुण का, इंद्र का और नास्ते यानी कि अश्विनी कुमार के नाम मिलते हैं। तो इसलिए इंपॉर्टेंट है, इसमें पूछ दिया जाएगा कि किसका नहीं मिलता है, किसका मिलता है, अगर चार नाम के बाद एक अलग ऑप्शन दे दिया जाए, तो इसलिए ये चारों नाम इंपॉर्टेंट है, मित्र, वरुण, इंद्र और नास्ते। मध्य भारत में भागवत धर्म विकसित होने का प्रमाण यवन राजदूत हेलियोडोरस के वेस्टनगर जो है यानी कि विदिशा गरुड़ स्तंभ से प्राप्त होता है। तो मध्य भारत में जो भागवत धर्म जो है विकसित होने का प्रमाण किससे मिलता है? तो यवन जो राजदूत है हेलियोडोरस के, यवन जो राजदूत था इसके हेलियोडोरस के बेस्टनगर या इसे विदिशा गरुड़ स्तंभ लेख से क्या होता है? प्राप्त होता है। सर्वप्रथम भारतवर्ष का उल्लेख, सर्वप्रथम भारतवर्ष का उल्लेख जो मिलता है हाथी गुम्फा अभिलेख में है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है ये। सर्वप्रथम भारतवर्ष का उल्लेख अगर पूछा जाए तो हाथी गुम्फा अभिलेख में है। सर्वप्रथम दुर्भिक्ष का जानकारी देने वाला अभिलेख शाहगौरा अभिलेख है। इस अभिलेख में संकट काल में उपयोग हेतु खाद्यान्न सुरक्षित रखने का भी उल्लेख किया गया है। किसमें? तो संकट काल में।
खाद्यान्न को जो सुरक्षित रखने का जो है किसमें किया गया है? तो सोहगौरा अभिलेख में देखने को मिलता है। सर्वप्रथम भारत पर होने वाले हूण आक्रमण की जानकारी भीतरी स्तंभ लेख से प्राप्त होती है। सती प्रथा का पहला लिखित साक्ष्य एरन अभिलेख, इसका जो उस समय शासक था भानुगुप्त से प्राप्त होती है, यानी कि एरन अभिलेख से प्राप्त होती है। सती प्रथा का पहला लिखित साक्ष्य इंपॉर्टेंट है। सातवाहन राजाओं का पूरा इतिहास उनके अभिलेखों के आधार पर लिखा गया है, यानी कि सातवाहन राजाओं का जो पूरा इतिहास हमें तो उनका जो अभिलेख है इसी के आधार पर लिखा गया। रेशम बुनकर की श्रेणियों की जानकारी मंदसौर अभिलेख से प्राप्त होती है। रेशम बुनकर का जो जानकारी है, श्रेणियों की जानकारी हमें किससे प्राप्त होता है? तब मंदसौर अभिलेख से प्राप्त होती है। कश्मीरी नवपाषाणिक स्थल, पूरा स्थल बुर्ज होम से गड़तावास, यानी कि गड़तावास यानी कि गड्ढा घर का साक्ष्य मिला है। इसमें उतरने के लिए क्या होता था? तो सीढ़ियां होती थी। यहाँ मनुष्य के साथ उनके पालतू कुत्ते को भी दफनाने की प्रथा क्या थी? तो प्रचलित थी। प्राचीनतम सिक्कों को आहत सिक्के कहा जाता था, इसी को साहित्य में करसापन कहा गया है। प्राचीनतम जो सिक्के थे इसे क्या कहा गया? तो आहत सिक्के कहा गया, इसी को साहित्य में करसापन कहा गया है। सर्वप्रथम सिक्कों पर लेख लिखने का कार्य यवन शासकों ने किया। किसके द्वारा किया गया? तो यवन शासकों के द्वारा किया गया। सिक्के पर लेख, सिक्का पर जो लेख लिखा जाता है ये सर्वप्रथम किसके द्वारा? तो यवन शासकों ने किया। महत्वपूर्ण अभिलेख एक नजर में इसे देख लीजिए। तो हाथी गुम्फा अभिलेख तिथि रहित, मतलब इस पर तिथि नहीं है, तो ये कलिंग राज खारवेल उस समय के शासक के बारे में जानकारी मिलता है। जूनागढ़ है जो गिरनार अभिलेख है, रुद्रदामन का जूनागढ़ अभिलेख, पूरा ऐसे याद रखिएगा, रुद्रदामन का जूनागढ़ अभिलेख, गौतमी बलश्री का नासिक अभिलेख, समुद्रगुप्त का प्रयाग स्तंभ लेख, ऐसे याद रखिएगा पूरा नाम के साथ तो याद हो जाएगा। पुलकेशिन का ऐहोल अभिलेख, मालवा नरेश यशोवर्मन का मंदसौर अभिलेख, प्रतिहार नरेश भोज का ग्वालियर अभिलेख, स्कंदगुप्त का भीतरी अभिलेख और बंगाल शासक विजय सेन का देवपारा अभिलेख। तो ऐसे याद रखिएगा, ये सब पूछ दिया जाता है क्वेश्चन यहाँ से। तो अगर पूछा जाए हाथी गुम्फा अभिलेख से किस शासक, तो कलिंग राज खारवेल से, जूनागढ़ का रुद्रदामन, नासिक अभिलेख तो गौतमी पुत्र बलश्री से, प्रयाग समुद्र को प्रयाग प्रयास, याद रखिए कि समुद्र को पार करने का प्रयास ऐहोल, तो पुलकेशिन द्वितीय का, मंदसौर अभिलेख मालवा नरेश यशोवर्मन का, ग्वालियर अभिलेख प्रतिहार नरेश भोज का, भीतरी स्तंभ जूनागढ़ अभिलेख स्कंदगुप्त का, देवपारा तो देवों का पलड़ा हमेशा भारी तो विजय सेन बंगाल से, भोज के बाद भोज खाने के बाद गाना गवा लिया था ग्वालियर, ये सब याद रखिए, जैसे भी याद हो याद रखिएगा। अभिलेखों का अध्ययन जो होता है इपिग्राफी कहलाता है। क्या कहलाता है? तो इपिग्राफी कहलाता है। समुद्रगुप्त, समुद्रगुप्त की बीना बजाती हुई मुद्रा वाले सिक्कों से उसके समुद्र प्रेमी, संगीत प्रेमी होने का प्रमाण मिलता है। तो किसे में? तो समुद्रगुप्त बीना, यानी कि समुद्रगुप्त जो है ये बीना बज, इसका जो मुद्रा था उस पर सिक्कों पर इसका संगीत प्रेमी होने का क्या मिलता है? तो प्रमाण मिलता है। इसका जो यानी कि जो सिक्का बनाया गया था उस पर यह बीना बजाता हुआ इसका फिगर है, जिससे हमें पता चलता है कि क्या था, ये संगीत प्रेमी था।
तो रहने देते हैं आज इतना ही तक, ठीक है। उसके बाद जो आगे होगा इसको पूरा पढ़ लीजिएगा, और इसके आगे जो सिंधु घाटी सभ्यता है वहाँ से जो होगा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, वहाँ उसको पूरा कराने के बाद दो तीन जो टॉपिक होगा इससे मतलब घटना चक्र से ऑब्जेक्टिव करा देंगे। कुछ समय से वीडियो नहीं आ रहा था, लगभग एक महीना से नहीं आ रहा था, परेशानी था, कुछ प्रॉब्लम था, क्योंकि मेरे पास मोबाइल भी नहीं था और जो माइक से जो बनाते हैं वीडियो वो भी ख़राब हो चुका था। तो मोबाइल तो उपाय किए हैं, <laughs> छोटा भाई से ही मांगे हैं, <laughs> छोटा भाई दे दिया है अपना भी <laughs> जो मोबाइल था, लगभग बीस बाईस हज़ार का मोबाइल है वही दिया है, तो उसी से बनाए रहे हैं। अब से कंटिन्यू आएगा, यहाँ से कोई काम भी नहीं है, यहाँ से बिजी भी नहीं है, कंटिन्यू यहाँ से। और अप्रैल के बाद अगर हो सके कि एक दो जो टॉपिक होगा इम्पोर्टेंट जो होगा उसको बोर्ड पर पढ़ा करके, बोर्ड पर लिखने के बाद उसको समझाएंगे, उसको बता देंगे, ठीक है। तो सोच रहे हैं कि उससे भी करा है, लेकिन यहाँ से तब, तब तक क्या होगा ना कि इतिहास जो पढ़ा रहे हैं यहाँ से लगभग लूसेंट से है कि प्राचीन इतिहास, मध्यकालीन इतिहास देखते हैं जहाँ तक होए, ज़्यादा चालीस पैंतालीस पचास मिनट का ही वीडियो रहेगा, ज़्यादा लंबा ड्यूरेशन का नहीं रहेगा, लेकिन पढ़ना पड़ेगा, हाँ, क्योंकि लूसेंट महासागर कहा जाता है, ऐसे ही नहीं, इसमें हर एक लाइन में हर एक क्वेश्चन होता है। एक लाइन पढ़ रहे हैं तो एक क्वेश्चन, जितना लाइन पढ़िएगा उतना क्वेश्चन याद करना पड़ता है। और बताए ही है कि हर प्रतियोगी परीक्षा का परीक्षार्थी जो होता है इसका पहला पसंद लूसेंट ही होता है। सबसे पहले कितना भी बार कोई अगर कह दे कि हम आईएएस की तैयारी करके आईएएस बन गए हैं तो वो भी लूसेंट जरूर पढ़ा होगा, ऐसा नहीं है कि नहीं पढ़ा होगा, ठीक है। तो ठीक है, आप लोग अपना ख्याल रखिए और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ज़रूर कर दीजिए। चलिए ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।